हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे इस चैनल के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि dna fingerprinting क्या होता है, dna fingerprinting कैसे किया जाता है। साथ ही में इस वीडियो में हम dna fingerprinting टेक्निक के यूज के बारे में भी बात करेंगे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि dna किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म का हेरिडिटरी मटेरियल है जो उसके सेल्स के क्रोमोसोम में पाया जाता है। dna का यूज कर आनुवंशिक रूप से किसी की पहचान करना ही dna fingerprinting या dna profiling कहलाता है। इस process में किसी व्यक्ति के different components जैसे कि hair, saliva, sperms और blood से उसके dna को collect किया जाता है और उसकी पहचान ensure की जाती है। चूंकि प्रत्येक ह्यूमंस में पाए जाने वाले dna structure एक समान नहीं होती, अतः किसी प्राप्त dna sample से original person का सटीकता से पता लगाया जा सकता है। गौरतलब है कि लगभग 99.9% dna सभी व्यक्तियों में एक समान होती है। इसे बल्क dna कहा जाता है। इसकी फंक्शन सभी ह्यूमंस में समान होता है जो प्रोटीन का निर्माण करता है ताकि शारीरिक क्रिया सुचारू रूप से चल सके। वहीं बचा 0.1% dna प्रत्येक मनुष्य को एक यूनिक आइडेंटिटी उपलब्ध करवाता है। इसे जंक dna या सैटेलाइट dna भी कहा जाता है। यह dna किसी भी प्रकार के प्रोटीन का निर्माण नहीं करता। इस dna में किसी विशेष सीक्वेंस की रेपिटेशन होती है जिसे variable number of tandem repeat यानी कि VNTRS कहा जाता है। चलिए दोस्तों, अब dna fingerprinting टेक्निक के स्टेप्स को समझ लेते हैं। dna fingerprinting टेक्निक के स्टेप्स में सबसे पहले सेल से dna को अलग किया जाता है। किसी भी सेल्स या टिश्यूज जैसे कि ब्लड, सलाइवा, हेयर्स या सीमेन से dna प्राप्त किया जा सकता है। dna की मात्रा कम होने की स्थिति में पीसीआर टेक्निक का यूज कर इसकी मात्रा कई गुना तक बढ़ाई जाती है। दोस्तों, अगर आप पीसीआर टेक्निक के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन को क्लिक कर आप हमारा वो वीडियो भी देख सकते हैं। dna fingerprinting के दूसरे स्टेप में dna को टुकड़ों में विभाजित किया जाता है। dna स्ट्रैंड के अत्यधिक लंबे होने के कारण प्राप्त dna काफी चिपचिपा होता है। इस स्टेप में एक रेस्ट्रिक्शन एंजाइम की मदद से dna को निश्चित स्थान से काटकर VNTRS को अलग कर लिया जाता है। दोस्तों, अगले स्टेप में जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के हेल्प से प्राप्त VNTRS को आकार के आधार पर अरेंज किया जाता है। इलेक्ट्रोफोरेसिस एक टेक्निक है जिसमें इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन में उपस्थित दो इलेक्ट्रिक पोल के बीच करंट फ्लो की जाती है। इसके परिणाम स्वरूप सॉल्यूशन में उपस्थित चार्ज पार्टिकल में मास के अनुसार प्रवाह होने लगता है। फोर्थ स्टेप में dna बैंड पैटर्न को साउदर्न ब्लॉट टेक्निक के हेल्प से नायलॉन मेम्ब्रेन या नाइट्रोसेलुलोज पर ट्रांसफर किया जाता है। दोस्तों, इसके बाद रेडियो लेबल्ड मॉलिक्यूल्स जो कि प्राप्त जीनोम के कंप्लीमेंट होते हैं उसे VNTR से जोड़ा जाता है तथा एक्स्ट्रा रेडियो लेबल्ड मॉलिक्यूल को पानी द्वारा हटा दिया जाता है। दोस्तों, आइए इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए कोई व्यक्ति एक किसी अपराध को अंजाम देता है तथा घटनास्थल की जांच करने पर ए का ब्लड प्राप्त होता है। अब प्राप्त ब्लड से dna को अलग किया जाएगा तथा उस dna से एक सिंगल स्ट्रैंडेड dna तैयार किया जाएगा। इस सिंगल स्ट्रैंडेड dna को ही प्रोब्स कहा जाता है। इसके बाद सस्पेक्टेड पर्सन जिनमें व्यक्ति ए भी शामिल है उनके dna सैंपल को तैयार किए गए सिंगल स्ट्रैंडेड dna से मिलाया जाता है जो अंत में क्रिमिनल के dna से पूर्ण रूप से मिल जाता है। हालांकि रिजल्ट को देखने के लिए एक्सरे फिल्म का यूज किया जाता है जिसके बारे में नेक्स्ट स्टेप में हम बात करेंगे।
dna fingerprinting process के लास्ट स्टेप में नायलॉन सीट पर एक्सरे फिल्म को डालकर छोड़ दिया जाता है, जिससे एक्सरे फिल्म पर उन dna सीक्वेंस के निशान प्राप्त होते हैं जिनसे जाकर रेडियो लेबल्ड मॉलिक्यूल्स जुड़े थे। प्राप्त सीक्वेंस ही dna fingerprint है। दोस्तों, dna fingerprint का यूज किसी बच्चे के माता-पिता का पता लगाने में, किसी क्राइम साइट से प्राप्त सैंपल के आधार पर अपराधी को पहचानने में और किसी एक्सीडेंट में डेड बॉडीज को आइडेंटिफाई करने में किया जाता है। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आपको इस वीडियो में दी गई सारी जानकारी समझ में आ गई होगी। दोस्तों, इस वीडियो से रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो के अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें।